नमस्कार दोस्तों, TheFactEye में आपका स्वागत है। हम लगातार आपको दिखाने की कोशिश करते हैं जनता की आवाज़। आज हमारे साथ लड़कियां भी जुड़ रही हैं जिनसे बातचीत करके जानेंगे कि dera sacha sauda संस्था का असली सच क्या है, कैसा माहौल है, क्यों पब्लिक आज भी वहां पर जाती है। तमाम बातचीत, तमाम सवाल इनसे बातचीत करके जानते हैं। नमस्कार मैम, आपका गुड नेम?
खुशी।
क्या क्वालिफिकेशन की है आपकी?
BA first year.
dera sacha sauda संस्था को आप कितने समय से जानते हो?
मैं मैंने नामदान दस साल हो गए मेरे को लिए हुए को, बट मेरी फैमिली काफ़ी सालों से जुड़ी हुई है। हमें fifty years, around fifty years हो गए हम जुड़े हुए हैं डेरे से।
2017 के बाद क्या आपका स्टिल आज भी संत जी के ऊपर विश्वास है?
हाँ जी, वही विश्वास है जो पहले था। ये दृढ़ विश्वास है हमारा, ये डोल भी नहीं सकता कभी भी।
क्यों आपका इतना विश्वास क्यों? क्या ऐसा आपकी ज़िंदगी में बदलाव आया जो आज भी आप उनके साथ खड़े हो?
गुरुजी ने हमें बहुत कुछ दिया है जो हम बयान भी नहीं कर सकते। उन्होंने क्या-क्या हमें दिया है। उन्होंने इतने अच्छे काम करवाए हैं डेरे में, बाहर सफाई अभियान, खूनदान, भ्रूण हत्या रोकी है उन्होंने, और दहेज प्रथा को भी छुड़वाया है, कुल का क्राउन, इतने अच्छे काम बहुत करवाए हैं, इसलिए हम कब से जुड़े हुए हैं उनके साथ।
मैम, उनके ऊपर दूसरी तरफ आरोप भी लगाए गए हैं, उसके बारे में क्या कहोगे?
वो आरोप झूठे हैं। हम भी यहाँ पे डेरे में कितने टाइम से आते हैं, अगर ऐसा कुछ होता तो हमें भी दिखता, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे माहौल बहुत ज़्यादा सेफ है।
आप भी एक लड़की हो, आप Ashram में जाते हो तो आप कैसा महसूस करते हो? Ashram का जो एरिया है, वहाँ के खेत हैं, वहाँ गुफा बोला जा रहा था, काफ़ी अलग-अलग बातें उठाई जा रही थी, आप सुरक्षा को लेकर क्या बताओगे जनता को?
यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेफ्टी है, घर से भी ज़्यादा यहाँ हम सेफ फील करते हैं। बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत नेचर अच्छा है यहाँ का।
जनता ने media के द्वारा देखा है, media की खबरों के बारे में क्या कहोगे?
media की खबरें तो झूठी हैं और यहाँ हमने आके देखा है, हमें सच पता है।
साढ़े चार साल से ज़्यादा समय हो गया मैम, संत जी समाज में नहीं हैं, उनकी ज़रूरत है समाज को।
हाँ जी, उनकी बहुत ज़रूरत है। उन्होंने इतने अच्छे काम करवाए, इसलिए अब भी उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हम मांग करते हैं कि उनको जल्दी से जल्दी रिहा किया जाए।
मैम, धर्मों की जब बात आती है तो संत जी किस धर्म को मानते हैं?
संत जी सभी धर्मों को मानते हैं, ऐसे नहीं है कोई एक धर्म को मानते हैं। सभी धर्मों का वो पूरा सत्कार करते हैं, पूरी रिस्पेक्ट करते हैं, सभी को अच्छे से मानते हैं और हमें भी यही सिखाते हैं कि सभी धर्मों का आदर करो।
कभी किसी धर्म या किसी व्यक्ति के लिए संत जी ने अलग तरीके से बात करी हो, कभी भी आपने सुना हो?
नहीं, ऐसा हमने कभी भी नहीं सुना। उनके लिए सभी एक समान ही हैं।
जो मुद्दा चल रहा है पंजाब में बेअदबी को लेकर, क्या कहना चाहोगे उसके बारे में?
नहीं, हमें नहीं लगता कि ऐसा कुछ है, हमें सच पता है।
क्या अपील करोगे आप सरकार से?
उनको जल्दी से जल्दी लाया जाए, उनकी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस समय।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। जनता की डिमांड लगातार बढ़ रही है Saint Dr. Gurmeet Ram Rahim Singh ji Insan के लिए। लड़कियां भी ये सामने आकर बता रही हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा media में दिखाया जा रहा था। तमाम आरोप जो भी लगाए जा रहे हैं वो एक झूठे लगाए जा रहे हैं। ये public का मानना है जो लगातार हम आपको public की आवाज़ दिखा रहे हैं। आप भी देखते रहिए और अपनी राय खुले दिमाग से सोच के कमेंट बॉक्स में जरूर डालिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
Subscribe to our channel and press the bell icon.